हे दोस्तों, आप सबका स्वागत है pro editing looks में। मैं हूं अंजन। पहले तो दोस्तों ये क्लिप देखिए दोस्तों, क्या आपको विश्वास हो रहा है कि कैनन M50 का क्लिप है? यहाँ पे देख रहे हैं आप, आप ही यहाँ पे देखिए स्कोप्स पे देखिए दोस्तों, क्या आपको विश्वास हो रहा है ये कैनन M50 का क्लिप है? अभी इसके अंदर जो हिडन कलर है वो आप अगर आप देखेंगे तो आप चौंक जाएंगे कि यार ये कैसा फुटेज है और इसके अंदर जो हिडन कलर है वो कैसा निखर के बाहर आता है आफ्टर कलर ग्रेडिंग। तो वो सीक्रेट मेथड मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों पहले नोड ट्री जो है उसको बना लेते हैं। यहाँ पे नोड ट्री जो है पहले वाला हम नॉइस के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे यहाँ पे मैं सिर्फ नाम दे दूंगा ऐसे ही, नॉइस ट्रांसफॉर्म CTS। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा मैं बैलेंस करूंगा फुटेज को, यहाँ पे बैलेंस लिखते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों ग्लो, यहाँ पे लिख देते हैं दोस्तों ग्लो। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं और एक सीरियल लूँगा, ये रहेगा दोस्तों शार्प के लिए, पिक्चर हमें शार्प करना है तो शार्प लिख देते हैं यहाँ पे। ओके, तो ये सिंपली ही ये जो फाइव नोड लिया है हमें, इसी पे हमें काम करना है। तो वो कैसे दोस्तों, ये तीनों तो बाद में काम करेंगे, लेकिन पहले हम CTS पे काम करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों पहले FX पे, एंड आपको नीचे ही यहाँ पे मिल जाएगा colour space transform, just only drag on drop कर दीजिए यहाँ पे। एंड हमें input colour space, input gamma, output colour space, output gamma, ये मैंने बहुत पहले ही एक tutorial बनाया था, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। ये बहुत ही ध्यान देने वाली बात है, बहुत ही सीखने वाली बात है कि हर वक्त आपको ये चारों ही चेंज करना पड़ेगा ऐसा नहीं है। मैं आपको अभी सीक्रेट मेथड दिखा दूंगा यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं जस्ट ओनली चेंज करूँगा input colour space and input gamma. ये कैनन M50 का क्लिप है। हर कोई बंदा यहाँ पे input colour space Canon cinema gamut ही देगा, तो मैं भी वही दे, दे रहा हूँ। आप देखिए थोड़ा यहाँ पे चेंज हो गया, ये देखिए before and after, before and after, okay, scopes भी चेंज हो गया। एंड हर कोई कलर ग्रेडिंग जो करता है यूट्यूब में आप देखेंगे वो आपको सीक्रेट मेथड नहीं बताएगा, मैं बताता हूँ। कोई भी दोस्तों यहाँ पे इनपुट गामा जो है ये कैनन का क्लिप है, तो वो क्या करेगा, सिंपली यहाँ पे आके कैनन लॉग ये जो इनपुट गामा है यही देगा।
अब देखिए इनपुट गामा देख के क्या होता है, ठीक है ना। लेकिन मैं आपको एक सीक्रेट सीक्रेट जो मेथड है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे मैं कैनन का जो लॉग है, लॉग थ्री है, ये मैं बिल्कुल नहीं दूंगा, मैं दूंगा फूजी फिल्म एफ लॉग। देखिए, देखा, यही है कमाल सीक्रेट कलर ग्रेडिंग का, जो कोई नहीं आपको बताएगा दोस्तों, सिर्फ मैं बताऊंगा। तो ये मैंने और कुछ और कुछ मुझे चेंज यहाँ पे नहीं करना, output colour space, output gamma मुझे कुछ नहीं चेंज करना। जस्ट मुझे जो मिलना था, ये सनसेट वाला क्लिप है, मुझे डिटेल यहाँ से निकलना था, जो भी कलर है इसके अंदर वो मुझे डिटेल निकलना था, इसलिए मैंने यही चूज़ किया फूजी फिल्म एफ लॉग। बहुत ही लवली है फूजी फिल्म का कलर साइंस। तो सी टी एस को यहाँ पे छोड़ देते हैं ऐसे ही, हमें जस्ट ओनली अभी थोड़ा सा बैलेंस करना है फुटेज को। आप देख सकते हैं यहाँ पे रेड थोड़ा ऊपर है, you know balance नहीं है, तो हमें जस्ट ओनली बैलेंस करना है। रेड को थोड़ा सा नीचे लेके चलता है। हाईलाइट है यहाँ पे, मैंने पिछले दिन सिखाया था, सिर्फ रेड को नीचे लाना है ऐसे। थोड़ा सा ब्लू को मैं एकदम बैलेंस कर दूंगा ऐसे। एंड नीचे देखिए जो दोस्तों जो शेडो है, शेडो एरिया मैं जस्ट यहाँ पे रखूँगा, एंड ऊपर जो हाईलाइट है जस्ट ऐसे रखूँगा, ज़्यादा ऊपर नहीं। एंड अभी ये दोस्तों बैलेंस हो गया, आप देख सकते हैं before and after, before and after, before and after. अभी क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने ग्लो ऐड किया है, तो ग्लो यहाँ पे दूंगा दोस्तों। यहाँ पे सर्च करते हैं ग्लो, आ गया दोस्तों ग्लो। जस्ट यहाँ पे ग्लो को ऐड कर देना है। लेकिन ग्लो ग्लो को ऐड करने के बाद दोस्तों ऐसे ही नहीं छोड़ दीजिए, जो डिफ़ॉल्ट रहता है। आपको सीक्रेट मेथड जो बताना है वो मैं बताऊंगा। यहाँ पे कॉम्पोजिट टाइप, यहाँ पे आइए दोस्तों, सिंपली यहाँ पे ओवरले कर दीजिए। जो हिडन कलर है इसके अंदर वो कैसा दोस्तों बाहर निकल के आया है। फिर से ग्लो को करते हैं यहाँ पे ऑन एंड यहाँ पे ओवरले कर दीजिए। या यहाँ पे मुझे यहाँ पे ग्लो नहीं चाहिए बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं मैं शाइन थ्रेशोल्ड को मैं थोड़ा सा आ, अपने हिसाब से चेंज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ग्लो हो रहा है। मुझे ग्लो बिल्कुल नहीं चाहिए, मुझे जस्ट ओनली सनसेट वाला क्लिप चाहिए। यहाँ पे मैं छोड़ दूंगा जस्ट ऐसे ही।
ओके दोस्तों, तो ग्लो आपने देखा, ग्लो पे मैंने सिर्फ ओवरले किया। अभी देखिए दोस्तों before and after, before and after, ठीक है ना। अभी यहाँ पे दोस्तों जो फुटेज आप देख रहे हैं कि एकदम परफेक्ट है नीचे, तो मैं चाहता हूँ कि एकदम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी नॉइज़ नहीं है, फिर भी मैं थोड़ा सा नॉइज़ यहाँ पे रिमूव ज़रूर करूँगा ताकि थोड़ा सा भी रहे तो रिमूव हो जाए दोस्तों यहाँ पे। एंड लूमा को भी इतना ही दूंगा, थोड़ा ज़्यादा नहीं। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा पिक्चर को शार्प करना पड़ेगा, तो रेडियस पे चलते हैं एंड थोड़ा सा मैं शार्प कर दूंगा यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बिफोर क्या था, ये देखिए दोस्तों बिफोर, बिफोर देखिए दोस्तों बिफोर क्या था दोस्तों आप देख सकते हैं। ये तो मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ जब मैंने क्लिप लिया था कैनन एम फिफ्टी से, सिर्फ किट लेंस से ही लिया था। एंड आफ्टर देखिए दोस्तों इसका हिडन कलर देखिए, इसके अंदर कितना हिडन कलर होता है। मतलब आपको जब सीक्रेट मेथड पता होगा तभी आप क्रिएट कर पाएंगे ये जो हिडन कलर वाला इफेक्ट है। तो दोस्तों ये जो पांचों नोट पे मैंने आपको एक सीक्रेट कलर ग्रेडिंग टेक्निक यहाँ पे दिखा दिया दोस्तों। आप पहले वाला जो क्लिप है आप देख सकते हैं कैसा था एंड आफ्टर कलर ग्रेडिंग ये क्या हुआ दोस्तों। सनसेट वाला क्लिप है दोस्तों, बहुत ही हिडन कलर यहाँ पे होता था, आप देख सकते हैं यहाँ पे येलो है, ऑरेंज है, ब्लू स्काई है, यहाँ पे वाइट है, वायलेट कलर यहाँ पे मैं बहुत ही देख पा रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो सभी कलर यहाँ पे हिडन होता है दोस्तों, जो बिफोर आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। तो यही सीक्रेट कलर ग्रेडिंग टेक्निक है, कैसे आपको जो हिडन कलर है उसको बाहर निकलना है आफ्टर कलर ग्रेडिंग। तो ये प्रोसेस मैंने आपको दिखाया सिंपली फाइव नोट पे दोस्तों। तो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलता है फिर। Thank you so much.